Hello Foodies, मैं हूं किरण, Home Made Foodie में आपका स्वागत है।
आज मैं आपके लिए imli khajur ki chutney की recipe लेकर आई हूँ। Recipe देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि रोज़ नई recipe का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं imli khajur ki chutney. इसके लिए सबसे पहले मैंने भगोना एक रखा है गैस पर, गैस को ऑन कर दिया है और इसमें हम एक डालेंगे एक कप के करीब पानी। पानी को हम अच्छे से बॉयल आने देंगे और इसमें साथ ही डाल देंगे ये imli ली है मैंने थोड़ी सी, हाफ बॉल के करीब, उसे ऐड कर देंगे। तो इसके ये मैंने सीडलेस लिए, इसमें गुठलियाँ नहीं हैं। अगर आपके पास गुठली वाली imli है तो उसको गुठलियों को पहले ही निकाल दें। आप इसे देखिए अच्छे से उबाल आ चुका है इसमें। अब इसमें हम डाल देंगे गुड़। गुड़ भी मैंने हाफ बॉल के करीब ही गुड़ लिया है, ये भी इसमें ऐड कर देंगे। गुड़ गुड़ को मैंने पहले अच्छे से क्रश कर लिया था, तो आप चाहें तो आप इसे वैसे भी डाल सकते हैं क्योंकि गर्म होने के बाद गुड़ अच्छे से पिघल भी सक पिघल जाएगा। ये देखिए, अब हम इसमें डाल देंगे खजूर। ये मैंने खजूर जो लिए हैं ये भी सीडलेस खजूर है, तो इसके भी मैंने बीज पहले से ही निकाल दिए थे। तीनों की मात्रा हमें बराबर ही लेनी है। ये देखिए, अब इसे अच्छे से उबलने देना है और अच्छे से उबलने के बाद हम इसमें डाल देंगे नमक और साथ ही मैंने डाल दिया है काली मिर्च पाउडर। तो ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल दीजिए, नहीं तो इसमें आप रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, इसे अच्छे से उबलने देना है। अब मैंने इसे गैस को बंद कर दिया है, अच्छे से उबाला आ चुका है। ये देखिए, हमारी chatni जो है बनकर तैयार हो चुकी है। ये ठंडी होने के बाद थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाएगी। अब इसमें हम इसे हम छान लेंगे। ये देखिए, मैंने एक स्ट्रेनर ले लिया है और इसे हम सारी chatni को इसमें निकाल देंगे और इसे अच्छे से छान लेंगे। ये देखिए, इससे चम्मच से हम इस तरीके से इसे दबा दबा के इसे हम इसका सारा पल्प जो है वो नीचे निकल जाएगा और जो गुठलियाँ होंगी, जो इसके रेशे होंगे वो सब ऊपर रह जाएंगे। ये देखिए, ये देखिए chatni बिल्कुल तैयार हो चुकी है। ये देखिए, अब इसमें थोड़े से मैं डाल दूँगी सीड्स। ये खरबूजे के सीड हैं तो बीज हैं, और इसमें हम डाल देंगे। ये देखिए, chatni हमारी बनकर तैयार है। खट्टी मीठी chatni बहुत ही बढ़िया बनी है, बहुत ही टेस्टी chatni है। आप इस इस chatni का किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हो। घर में जैसे आप पकौड़े बनाते हो, स्नैक्स बनाते हो, उसके साथ आप इसे इंजॉय कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी recipe? अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताएं और इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलते हैं एक और नई recipe के साथ।